data science का एक मेजर पार्ट ये होता है कि डेटा आपने लिया, एनालाइज किया, अब उसको एक प्रेजेंटेबल फॉर्म के अंदर पेश करना। और अक्सर औकात जो लोग data science को नहीं जानते या कोडिंग को नहीं जानते, वो ऐसे टूल्स डेवलप करते हैं, उन लोगों के लिए ऐसे टूल्स डेवलप किया जाते हैं फ्रॉम those people जिनको data science आती है, कि ऐसे लोग जिनको कोडिंग नहीं आती ना, वो उस टूल से फ़ायदा उठा सकें। मिसाल के तौर पे मुझे कोडिंग आती है, I can develop a tool for those non coders जिनको कोडिंग नहीं आती but they want to utilize the power of dashboard या data science या Machine Learning. तो उसके लिए आप क्या करते हैं, बेसिकली बैक एंड के ऊपर जितना भी अभी तक हमने काम किया वो सारा बैक एंड कहलाता है। उसको फ्रंट एंड पे लाने के लिए आप कोई डिफरेंट किस्म की लाइब्रेरीज को यूज़ करते हैं to develop them into a web app, a dashboard, या आप एक फाइनल सॉफ्टवेयर के अंदर उसे लेके आते हैं। आज से हमारा काम जो स्टार्ट होने वाला है वो web app development से रिलेटेड है। वेब ऐप क्या होती है? बेसिकली जैसे आप गूगल पे जाते हैं, गूगल पे जाके आप कुछ एनालिसिस करते हैं या डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स आपके पास आ रहे होते हैं, या गूगल पे आप लिंक सर्च कर रहे होते हैं, या there are many websites जहाँ पे आपको डिफरेंट किस्म के डैशबोर्ड्स मिलते हैं। वो डैशबोर्ड कैसे बनाए जाते हैं और कौन-कौन से सॉफ्टवेयर उसके अंदर इन्वॉल्व हैं। सेकेंडली, अगर आप उस तरह के डैशबोर्ड बनाना चाहते हैं प्लस आप उसमें इंटरेक्टिव एबिलिटी भी ऐड करना चाहते हैं, you can actually use the power of Streamlit library. Streamlit एक वर्क फ्लो की तरह काम करती है और ये वर्क फ्लो बेसिकली एक लाइब्रेरी है python की जिसको हम यूटिलाइज करके डैशबोर्ड बना सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा मेन मकसद क्या है और हम किस किस्म की ऐप्स बनाने वाले हैं। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। इस स्क्रीन के ऊपर मैंने streamlit की जो वेबसाइट है वहाँ पे आया हूँ, streamlit डॉट आई ओ के ऊपर। आप गूगल पे जाएं, आप इसके अलावा भी डिफरेंट किस्म के जो वेब, वेब डैशबोर्ड हैं उनको देख सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ वेदर टुडे, ठीक है, मैं यहाँ पे वेदर लिखता हूँ और मेरे पास ये एक वेबसाइट ओपन हो जाती है उस सिटी की जहाँ पे इस वक्त मैं, अ, हूँ। तो आप देख सकते हैं कि जनाब यहाँ पे आपको डिफरेंट किस्म के डैशबोर्ड नज़र आ रहे हैं और आपके सामने डिफरेंट किस्म की वेबसाइट बनी आ रही है। And you can also interact with these kind of dashboards. आप इन्हें ओपन कर सकते हैं सेपरेट विंडो के अंदर and you can do a lot of things, और आपको ये डेटा भी नज़र आ रहा है। बेसिकली डैशबोर्ड का मकसद ही ये होता है कि आपको डिफरेंट किस्म का डेटा देना। अब मैं आपको मिसाल देता हूँ, streamlit dot I O, Streamlit यानी कि गूगल पे जाएं आप, मैं बिल्कुल शुरू से स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे लिखें Streamlit, S T R E M L I T, Streamlit लिखने के बाद ये वाला लिंक ओपन करें। इस लिंक को ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एक लाइब्रेरी आपके सामने आ चुकी है, इसको बोलते हैं streamlit. और इस streamlit को आप यूटिलाइज करते हैं by the power of Python language, ठीक है, जो हमने अभी तक सीखी है। और आप जनरेटिव एआई भी इसके थ्रू कर सकते हैं, आप streamlit के अंदर डिफरेंट किस्म के काम भी कर सकते हैं। और ये सारी कंपनीज हैं जो streamlit को यूटिलाइज कर रही हैं for making up their dashboards या वो अपनी डिफरेंट प्रेजेंटेशंस के लिए। अब आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे इनकी गैलरी में जाएं, गैलरी में जाके आप यहाँ पे डिफरेंट किस्म के ऑलरेडी ट्रेंडिंग streamlit की वेब ऐप्स देख सकते हैं, ठीक है। और उनमें सबसे बड़ी जो वेब ऐप्स होंगी वो यहाँ पे ट्रेंडिंग के तौर पे आ रही होंगी। मैं ट्रेंडिंग पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे एल एल एम एग्जाम्पल आ गई है, streamlit की चीट शीट है, and there are many other things. मैं यहाँ पे चैट जीपीटी की जो streamlit की किसी ने ऐप बनाई है उसको ओपन करते हैं हम। जैसे मैंने उस लिंक पे क्लिक किया, now this app has been deployed online on Streamlit server. Server क्या होता है? एक ऑनलाइन सिस्टम होता है जिसमें आप अपना कोड रखते हैं और वो ऑटोमेटिकली ऐप जो आप लोकली इस्तेमाल कर रहे होते हैं वहाँ पे प्रिंट हो जाती है। जैसे वो ओपन हो रही है, so you can see a lot of examples of different kind of Streamlit apps. 250 के लोगों ने इन्होंने इसे देख लिया, 208 के लोगों ने इसे देख लिया, 203 के लोगों ने इसे देख लिया। तो streamlit के सर्वर के ऊपर आप डिफरेंट किस्म की जब ऐप्स डालते हैं उनमें से ट्रेंडिंग भी आती हैं। इसका फ़ायदा ये होता है आपको, एक तो आपकी गिटहब की रेपोजिटरी को ज़्यादा फॉलोअर्स मिलते हैं, सेकेंडली आपकी बल्ले बल्ले होती है क्योंकि 250 के लोग वही देखेंगे जो data science के अंदर माहिर हैं। So when I open this thing, आपने देखा है कि यहाँ पे आपको ओपन एआई की की डालनी पड़ेगी, ठीक है, और ओपन एआई की डालने के लिए यहाँ पे लिंक भी दिया हुआ है और सोर्स कोड भी इस ऐप का मौजूद है। आप सवाल पूछ सकते हैं, फाइल दे के आप क्वेश्चन आंसर पूछ सकते हैं, and you can do a lot of other things by using LangChain. तो ये पूरी की पूरी ऐप जो है ये बनी हुई है यहाँ पे, ठीक है। And if you click on view the source code, तो यहाँ पे जाके आप इसका सोर्स कोड भी देख सकते हैं। सोर्स कोड क्या है? वो बेसिकली आपकी ऐप का कोड है जो आपको यूटिलाइज करना होता है, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे लॉगिन करने के लिए, सोर्स कोड देखने के लिए मुझे गिटहब के अंदर सोर्स कोड देखना पड़ेगा, या मैं यहाँ पे गिटहब पे क्लिक करूंगा, then I can see this, uh, so the source code of this app. तो बेसिकली आप क्या करते हैं, streamlit को यूज़ करके डिफरेंट किस्म की ऐप्स और वेब ऐप्स बनाते हैं। हम आज यही काम करने वाले हैं, हम कोडिंग के थ्रू वेब ऐप्स बनाएंगे और उसके ऊपर फिर हम आगे काम करेंगे और वो सारी की सारी वेब ऐप्स में हम बनाने के बाद उसको डिप्लॉय करने की भी कोशिश करेंगे। लेकिन अब से एक दो तीन दिन हम सिर्फ streamlit के ऊपर काम करेंगे। streamlit होती क्या है, इंस्टॉल कैसे करनी है, कैसे एनवायरनमेंट बनाना है, and how can you, how you can utilize the power of Streamlit inside Python. यहाँ तक क्लियर हो गया जी आपको। अब हम देखते हैं सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़। यहाँ पे अगर आप draw dot I O integration की एक एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लेंगे, then you can do something जो आज हम करने वाले हैं। वो क्या है, मैं यहाँ पे जाता हूँ। यहाँ पे जाने के बाद हमारा जो streamlit का इन्वायरमेंट है जिसमें मैंने पहले ही ऐप बनाई हुई थी, इसी के अंदर जाता हूँ, फोल्डर के अंदर, streamlit के फोल्डर के अंदर, which is the folder number thirteen. 13 पे जाने के बाद मैं ये ऐप डॉट पाई को यहाँ से पहले रिमूव कर देता हूँ क्योंकि आपने पहले ही इसे देख लिया होगा। अब यहाँ पे मैं एक नया फोल्डर बनाता हूँ क्योंकि हमने ऐप सेपरेट फोल्डर में बनानी होती है। मैं यहाँ पे इसको देता हूँ zero one app टेस्ट, ठीक है। तो ये एक फोल्डर बनाने के बाद हमने इस फोल्डर के अंदर अब अपनी ऐप डॉट पाई के नाम से फाइल बनानी है, ठीक है। ये हमने फाइल बना ली python की, python की फाइल बनाई है, किसी भी एक फोल्डर के अंदर आप बना सकते हैं। मैं स्ट्रक्चर्ड वे में चल रहा हूँ तो मैं इसी वजह से streamlit के अंदर एक फोल्डर बनाऊंगा app dot app underscore test का। तो पहली ऐप के अंदर ऐप डॉट पाई बना ली। अगर मैं दूसरा फोल्डर बनाऊंगा तो ये zero two underscore app underscore two के नाम से मैं इस तरह सेव कर लूँगा। सो, क्योंकि अब मैं पहले फोल्डर के अंदर हूँ, so it will show me like this. अब यहाँ पे पहले फोल्डर के अंदर ही मैं एक और वर्क फ्लो बनाता हूँ, work flow dot draw I O. जैसे मैं इसको बनाता हूँ तो मेरे पास यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा ड्रॉ डॉट आई ओ के नाम से है, और ये इसका ऑनलाइन वर्जन भी अवेलेबल है। अगर आप गूगल पे जाके गूगल पे जाके आप यहाँ पे लिखें ड्रॉ डॉट आई ओ तो आपके पास ड्रॉ आई ओ के नाम से एक सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा, ड्रॉ आई ओ। ये जो सॉफ्टवेयर है ये free open source available software है और इसकी एक्सटेंशन आप इंस्टॉल कर सकते हैं inside your V S code, जो मैंने आपको ड्रॉ आई ओ की एक्सटेंशन दिखाई है। And then you can create multiple kind of, uh, workflows, boxes या किसी भी किस्म का काम जो है आप कर सकते हैं, डिज़ाइनिंग समथिंग लाइक दैट। तो अब बेसिकली मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे डिवाइस पे क्लिक करता हूँ, क्रिएट अ न्यू डायग्राम, और डायग्राम मैं कोई भी बनाना चाहता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं टेम्पलेट से उठा लेता हूँ या बिजनेस से उठा लेता हूँ। I can create this kind of workflow. Create पे क्लिक करूँगा, ड्रॉ डॉट आई ओ, तो ये मेरे पास यहाँ पे क्रिएट आ गई, ठीक है। So these kind of things you can actually do inside V S code. इसी वजह से हमने वी एस कोड के अंदर ये चीज़ ओपन की है। सो सिंपली मैंने उसकी एक फ़ाइल बनाई, फाइल का नाम है ड्रॉ डॉट ड्रॉ आई ओ। कोई भी वर्क फ्लो की फाइल मैंने बना ली है। अभी इसका नाम मैं रख देता हूँ work flow dot draw I O, ठीक है। ये मैंने इस फाइल का नाम रख दिया और ये फाइल जो है ऐप डॉट टेस्ट के अंदर ही है, ठीक है, पहली ऐप के अंदर ही। अब यहाँ पे आप कुछ भी कर सकते हैं, कोई नया एलिमेंट भी बना सकते हैं, you can zoom it a little bit out, और आप इसकी थीम को चेंज भी कर सकते हैं। You can do a lot of things. For example मैं यहाँ पे अगर मैंने रेक्टेंगल ऐड करनी मैं वो ऐड कर दूंगा, एलिप्स ऐड करनी वो ऐड कर दूंगा, रोम्बोस ऐड करना है वो, लाइन, और ये सारी चीज़ें मैं ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। On the other side general पे क्लिक करके मैं यहाँ से कुछ भी ला सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे रेक्टेंगल उठा के लाता हूँ और इसकी शेप कुछ इस तरीके से मैं कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद मुझे चाहिए जी यहाँ से एरो, एरो मैंने यहाँ पे डाला, इसको यहाँ पे किया, इसको यहाँ पे ले आया, and then I will create a kind of database connection here. तो ये मेरे पास डेटाबेस का कनेक्शन आ गया and I can do whatever I want to do with this database, ठीक है। सो ये मेरे पास डेटाबेस कनेक्शन आ गया, and then I can provide also a kind of you know अपनी मर्जी से कुछ भी हम कर सकते हैं, ट्रायंगल ऐड कर सकते हैं, whatever I want to do, सही है। सो ये एक ऐप आपको हेल्प आउट करती है how you can actually organize your app structure. सबसे पहली बात यह है कि ऐप किस बारे में बनानी है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले इसकी हेडिंग दे देता हूँ किसी भी ऐप की, और इसका मैं नाम दे देता हूँ app to learn the function of Streamlit, ठीक है। अब मैंने इसलिए ये ऐप बनानी है ताकि मैं Streamlit के फंक्शंस को देख सकूं, और कंट्रोल दबा के जब आप स्क्रॉल अप करेंगे तो ये इस तरीके से ओपन हो जाएगी। And then you can change colours from here. So ये इस तरीके से आपका एक फ्लो डायग्राम बनती जाएगी। सबसे पहली चीज़ होगी, अब मैं बारी बारी इसको फ्लो के साथ यूज़ करता जाऊंगा। यहाँ पे मैं लिखता हूँ install create conda environment, conda slash mamba environment. हम इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं, उसका नाम लगते हैं रखते हैं streamlit underscore E N V, ठीक है। सो पहला काम हमने करना है ये वाला, राइट। अब इसको मैंने यहाँ पे लिख लिया, इसको मैं दे देता हूँ लाइट ब्लू सा कलर। अब ये काम हमने लिख लिया। अब हम जाते हैं इन्वायरमेंट क्रिएट करने के लिए। इन्वायरमेंट के लिए आप टर्मिनल ओपन करते हैं, ये आपके पास यहाँ पे टर्मिनल आ गया। अब टर्मिनल के अंदर मेरे पास जो इन्वायरमेंट है, मैं यहाँ पे लिखूंगा माम्बा इन्वायरमेंट लिस्ट। मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, अगर आपने बनाना है तो आप Streamlit अंडरस्कोर इन्वायरमेंट अपना क्रिएट कर सकते हैं। मैंने बनाया हुआ है mamba activate streamlit underscore E N V, ठीक है। तो मेरे पास ये इन्वायरमेंट साहब क्रिएट हो चुके हैं। तो मैं यहाँ पे ये इन्वायरमेंट ऑलरेडी बनाया, मैं आपको बता देता हूँ कि आप कैसे बना सकते हैं। सो मैं दोबारा से उस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे Streamlit एनवायरनमेंट क्रिएट करने के लिए you will do that conda create minus n और यहाँ पे लिखेंगे Streamlit underscore E N V, लिख लिया। फिर आप इसको एक्टिवेट करेंगे Streamlit underscore E N V. तो ये दो काम हो गए, क्रिएटिंग द एनवायरनमेंट हमने यहाँ पे कर लिया। अब इससे अगला काम हमारा क्या होगा, इससे अगला काम हमारा होगा जनाबे वाला installing the software inside the environment. So मैं अब यहाँ से इसको कनेक्ट करूँगा, यहाँ पे इसको इस तरह से कनेक्ट कर देता हूँ, यहाँ पे ऐसे कनेक्ट कर देता हूँ, और यहाँ पे मैं कुछ नई किस्म का बॉक्स सा ले आता हूँ ताकि मैं अपना वर्क फ्लो मैनेज कर सकूँ। और इस तरीके से आपको जो काम मिलेगा ना करने को, उसका मज़ा ही और है, क्योंकि आप हर एक प्रोसीजर को यहाँ पे डॉक्यूमेंट कर रहे होंगे। और एक प्रोफेशनल डेटा साइंटिस्ट का काम भी यही होता है कि अपने डॉक्यूमेंट सारे के सारे उसको मेंटेन करना, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे आ, इसको क्रिएट करने के लिए हमने एनवायरनमेंट बना लिया, एक्टिवेट कर लिया। यहाँ पे सबसे पहले तो कोंडा इंस्टॉल python करेंगे, ठीक है, and then we have to minus Y, add minus Y, फिर करना है कोंडा, बल्कि फिर करना है जनाब पिप इंस्टॉल streamlit. तो इस तरीके से हमारी streamlit की लाइब्रेरी जो है वो इंस्टॉल हो जाएगी। इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, पिप इंस्टॉल बाकी सारी लाइब्रेरीज जिसमें मैटप्लॉटलिब है, बल्कि पांडा से स्टार्ट करते हैं। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ ताकि हमारे पास अच्छी खासी स्पेस आ जाए। तो यहाँ पे जनाब pandas, numpy, matplotlib, seaborn, plotly, और फिर जनाब आ जाता है साईपाई, साइकिट लर्न और ओपन पाई एक्सेल। फिर इसके अलावा और कौन सी रह गई हैं जनाब जो मेन मेन लाइब्रेरीज़ हैं, प्लॉटली भी कर लिया, पांडास भी कर ली, वो भी कर ली, वो भी कर ली। I think that's enough for now. So हमने ये सारी की सारी चीज़ें इंस्टॉल करनी है। मेरे पास पहले से इंस्टॉल है तो मैं इसको थोड़ा सा ऊपर लाता हूँ, मैं सिर्फ इसको रन करता हूँ दोबारा, नहीं कोई इंस्टॉल हो जाएगी, होगी तो वो हो जाएगी, ठीक है। सो उसने कहा जी already satisfied, everything is satisfied, तो मेरे पास ये सारी की सारी ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अगर कोई इंस्टॉल नहीं होगी तो वो इसे इंस्टॉल कर देगा। And this is how you can actually create your installation. अब इसको मैं हेडिंग दे सकता हूँ installation की, installation, और इसको हम कर देते हैं बोल्ड, अगर हम कर पाए तो, because sometimes you need to check the style. इसको हेडिंग का स्टाइल दे देते हैं, हेडिंग 2 कर देते हैं इसे बजाय इसके हेडिंग 1 करने के, बल्कि 3 करते हैं। And there you go, you have all the libraries. ठीक हो गया। तो ये हमारे पास दूसरा एक फ्लो बन गया। और ये बेसिकली आप किसी भी स्ट्रक्चर को अपने बाद में ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। मैं सिर्फ आपको समझाने की खातिर ये सारे काम कर रहा हूँ ताकि आप ये खुद से मैनेज करें। अब इसको मैंने कलर दे दिया ब्लू। हमने सबसे पहले कोंडा इन्वायरमेंट क्रिएट किया, उसके बाद जो काम किया वो भी मैंने आपको दिखा दिया। And now if you click one of the corners तो ये ऑटोमेटिकली वहाँ से चीज़ों को ऐड कर सकते हैं आप, ठीक है। सो बेसिकली आपको बताने का मकसद ये है कि this is how you can create your workflow. मैंने वर्क फ्लो को अब क्लोज कर दिया because now I am gonna teach you किस तरीके से ऐप बनती है और उसके साथ साथ फिर हम अपना काम करेंगे। सबसे पहला काम है, सबसे पहला काम ये है जनाबे वाला कि आपने जाना है streamlit की वेबसाइट के ऊपर, ठीक है। Streamlit की वेबसाइट के ऊपर जाने के बाद आपने डॉक्स पे क्लिक करना है तो डॉक्यूमेंट्स आपके पास आ जाएंगे ओपन होके, या इसकी डॉक्यूमेंटेशन ओपन हो जाएगी, which actually will help you to understand कि आपने installation कैसे करनी है and how you can work on different kind of things, ठीक है। और गेट स्टार्टेड पे अगर आप क्लिक करेंगे तो Streamlit की लाइब्रेरी के एपीआई रेफरेंसेस वगैरह भी मौजूद हैं, एडवांस फीचर्स भी मौजूद हैं, ऐप का मेन्यू भी मौजूद है, and there are many many other things which you can do by using these all डॉक्यूमेंटेशन। अब आप पे डिपेंड करता है कि आपने इसको किस तरीके से चलाना है। मैं सबसे पहली चीज़ जो है यहाँ पे क्लिक करता हूँ कि आप यहाँ पे installation पे क्लिक करें। installation के बाद फंडामेंटल्स आ जाएंगे, मेन कॉन्सेप्ट्स आ जाएंगे, ठीक है, कि आपने किस तरीके से रन करना है। And then you can also run a lot of other things using Streamlit. अब अगर मैं ये सब कुछ आपको बारी बारी एक वर्क फ्लो में बता दूं तो मेरे ख्याल से आपके लिए ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। So that's what I am gonna do here. आपके सामने यहाँ पे ये कोड मैं लिखता हूँ। सबसे पहले काम जो आपने करना है, आपने करना है import Streamlit as S T. अब हम जो काम करने वाले हैं वो है एक ऐप कैसे जनरेट की जाती है यूजिंग Streamlit.